सावन का महिना असे शुरू हो गया है और ये महिना 12 अगस तक चलेगा इस महिने में भगवान शेफ के खास फूजा अर्चना करने से विशेश फल की प्राक्ति होती है ये महीना बोलेनात को काफी प्रिय होता है इस महीने में उन्हें प्रसन्न करना भी काफी आसान होता है लेकिन कुछ ऐसे काम भी है जिने आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए चलिए आपको बताते हैं उन कामों के बारे में सावन के महीने में प्याज, लहसून और मास का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलाबा सावन के महीने में बैंगन का सेवन करना भी वर्जित माना जाता है सावन के महीने में सुभा जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए और साफ कपड़े पहने चाहिए सावन भर भोलेनात को जल और बेल पत्र चड़ाएं तो और उत्तम रहेगा सावन महीना तप और साधना का महीना है इसलिए सावन में विलासिता वाली चीज़ों से दूर हैना चाहिए ऐसी मान्यता है कि सावन में गद्दे पर भी नहीं सोना चाहिए इस दोरान जमीन पर सोएं सावन के महीने में बाल और दाड़ी नहीं कटवाने चाहिए और नहीं इस दोरान ना खून कारते चाहिए सावन के महीने में दिन के समय नहीं सोना चाहिए इस पूरे महीने आपको सिर्फ रात में सोना चाहिए और बाकी पूरा दिन शिव भक्ति में बताना चाहिए सावन के महीने में दूद का सेवन नहीं करना चाहिए लेकिन आप शिवलिंग का दूद से अभिशे कर सकते हैं इसके अलावा इस पूरे महीने में कांसे के बरतन में नहीं खाना चाहिए सावन के महीने में ऐसे वचारों से दूर हैना चाहिए किसी के बारे में कुछ गलत नहीं सोचना चाहिए किसी को कुछ बुरा नहीं कहना चाहिए अगर आप शिवजी का आशिरवाद बहना चाहते हैं तो इस महीने में अपने माता पिता और गुरू का सम्मान जरूर करें